हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सस्पेंशन c fresh lm के बारे में। तो गाइस, ये c fresh lm suspension किस तरह की मेडिसिन है और बच्चों के लिए इसके क्या-क्या फ़ायदे हो जाते हैं, ये बहुत सारी जानकारी आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो को लगातार देखते रहिए और इसको कंप्लीट वॉच कीजिए ताकि आपको इसके बारे में कंप्लीट जानकारी मिल सके, क्योंकि दवाइयों के बारे में आधी अधूरी जानकारी नुकसानदायक हो सकती है। तो गाइज, अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ ही घंटे के बटन को दबा लीजिए। दोस्तों, c fresh lm suspension के जो फायदे होते हैं बच्चों के लिए वो इस तरह से होते हैं कि कभी-कभी बच्चों को मौसम बदलने पर सर्दी खांसी हो जाती है और उस समय बच्चों की बहुत ज़्यादा नाक बहती है, यानी बच्चों को रनी नोज की प्रॉब्लम हो जाती है, नेज़ल कंजेशन हो जाता है, स्टफी नोज हो जाता है, नाक के अंदर म्यूकस जमा हो जाता है और म्यूकस निकलने का नाम नहीं लेता है, तब बच्चों को सांस लेने में भी तकलीफ होती है। तो गाइस, इसके साथ ही बच्चों को नज़ला जुकाम लगा रहता है और नज़ला जुकाम लगने की वजह से बच्चे ठीक से सांस नहीं ले पाते हैं, तो डॉक्टर के द्वारा ये montelukast और levocetirizine जो सस्पेंशन होता है वो बच्चों को प्रेस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों, जान लेते हैं इसके और क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों, जब बच्चों को कभी कभार जब बच्चे बाहर खेलते हैं तो उनको इंसेक्ट बाइट कर लेता है। मान लीजिए बच्चों को किसी कीट ने काट लिया तो इससे क्या होता है, बच्चों के स्किन पर रेडनेस हो जाती है, रैशेस हो जाते हैं, स्वेलिंग होने लगती है। तो उस समय भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन बच्चों को दी जाती है। साथ ही दोस्तों, जब बच्चों को बहुत ज़्यादा नज़ला होने की वजह से उनकी नाक जो है जाम होने लगती है, यानी नेजल कंजेशन हो जाता है, नाक बुरी तरह से जाम हो जाती है और बच्चों का सर भी भारी भारी रहने लगता है, बच्चे बहुत ज़्यादा रोने लगते हैं, तब डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दी जाती है। दोस्तों, इसके साथ ही जब बच्चों को गले से संबंधित यानी थ्रॉट का इन्फेक्शन हो जाता है या थ्रॉट का इरिटेशन हो जाता है और गले में बच्चों को खिचखिचाहट लगी रहती है, तो डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन बच्चों को दी जाती है। दोस्तों, साथ ही साथ इस मेडिसिन के और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं और साथ ही डॉक्टर अपने तजुर्बे के हिसाब से यानी अकॉर्डिंग टू एक्सपीरियंस वो इसका और कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये इस मेडिसिन के फ़ायदे हो जाते हैं। सी फ्रेश इसका ब्रांड नेम हो जाता है, यानी कंपनी के द्वारा दिया गया इसका ब्रांड नेम है। ये सस्पेंशन की फॉर्म में मेडिसिन आती है दोस्तों। और इसके अंदर अगर हम दवाई की बात करें यानी साल्ट की बात करें तो इसके अंदर montelukast सोडियम और levocetirizine डाईहाइड्रोक्लोराइड यानी दो अलग अलग साल्ट हैं।
गाइस, दोनों ही साल्ट का अपना अलग अलग काम होता है। एंटी हिस्टामिन ग्रुप की मेडिसिन है तो केमिकल मैसेंजर को ब्लॉक करके हिस्टामिन केमिकल की वजह से होने वाली जो भी समस्याएं होती हैं एलर्जी से संबंधित, उनको ख़त्म करने का काम करती है। तो दोस्तों जान लेते हैं इसका एमआरपी। तो एमआरपी आप यहाँ देख सकते हैं, इसका एमआरपी सेवेंटी फाइव रुपीज़ है, यानी पिछहत्तर रुपये में ये आपको मिल जाती है। दोस्तों साथ ही यहाँ इसकी मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट आप देख सकते हैं, पाँच दो हज़ार तेईस तक इसकी एक्सपायरी है। तो इसको अभी एक्सपायर होने में काफ़ी समय है, जब तक इसका यूज़ ईजिली कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ दवाई का लाइसेंस नंबर और बैच नंबर भी आप देख सकते हैं। गाइस, स्मार्ट लेबोरेटरीज प्राइवेट के द्वारा इसको मार्केटिंग किया गया है और यहाँ इसका कंपोजिशन अगर हम देखें तो इसके अंदर ईच फाइव एम एल कंटेन्स, यानी हर एक पाँच एम एल का जो डोज होता है या पाँच एम एल के कंटेन में montelukast sodium Indian pharmacopoeia के अकॉर्डिंग फोर एम जी की मात्रा में होता है। साथ ही levocetirizine dihydrochloride again Indian pharmacopoeia को फॉलो करते हुए 2.5 एम जी की मात्रा में होता है। दोस्तों यहाँ फ्लेवर्ड सिरप बेस भी इसके अंदर डाले जाते हैं जो कि क्वांटिटी सफिशिएंट होते हैं। इनको मिलाने का रीज़न ये रहता है कि इस मेडिसिन की जो क्वांटिटी है उसको बल्कि किया जा सके, साथ ही इसके कड़वे टेस्ट को छुपाया जा सके। तो ये फ्लेवर्ड सिरप बेस मिलाने का रीज़न होता है मेडिसिन के अंदर। दोस्तों डोज की अगर हम बात कर लें तो ये हमेशा आपके डॉक्टर की सलाह से होती है, कभी भी self-medication आपको नहीं करना है, ना ही अपने बच्चों को मेडिसिन देनी है। सामान्य तौर पर अगर हम जानकारी के हिसाब से देखें तो ये चार एम जी और टू पॉइंट फाइव एम जी का कॉम्बिनेशन है, यानी दो अलग-अलग मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है। तो अगर कोई बच्चा मान लीजिए दो साल या तीन साल का है तब उसको दो से तीन एम एल सिरप सुबह और शाम दे सकते हैं। साथ ही दोस्तों बच्चे की बॉडी वेट और एज के हिसाब से डोज कैलकुलेट करके देते हैं डॉक्टर, तो आप कभी भी खुद से डोज मत दीजिए, जिस तरह से आपके डॉक्टर बताते हैं उसी तरह से बच्चों को मेडिसिन देनी होती है। दोस्तों इसको स्टोर करने के लिए आपको साफ़ सुथरी सही जगह पर स्टोर करना है जिसका टेम्परेचर 30 डिग्री से ज़्यादा ना हो। बोतल को टाइटली क्लोज करना है यूज़ करने के बाद, और जब भी आप यूज़ करते हैं मेडिसिन को तब बोतल को अच्छी तरह से सेक करना है ताकि इसका जो कॉम्पोजिशन है वो आपस में मिक्स हो सके और एक सही डोज बच्चे को दी जा सके। दोस्तों शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन वाला ड्रग है तो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही लें, ऐसे खुद से ओटीसी प्रोडक्ट की तरह यूज़ ना करें, ना ही खुद से इसको खरीदें। तो गाइज़ ये था c fresh lm suspension के बारे में एक जानकारी वीडियो। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, ज़रूर अच्छा लगा होगा। गाइज़ वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को दबा सकते हैं ताकि आपको ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो समय-समय पर मिलते रहें। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।